नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर स्वपनिल सागत जैन, निरामय होमियोपैथी के अपने इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ दोस्तों, आजकल के जमाने में हमारी जो सबसे बड़ी समस्या है और जिसके सबसे ज़्यादा पेशेंट होते हैं, जिससे सबसे ज़्यादा लोग पीलित होते हैं, वो होता है उनका वजन बहुत सारे लोग अपने वजन से बहुत ज़्यादा परिशान होते हैं, अनियंतृत उनका मॉटापा होता रहता है और उनकी बोडी में फेट का अनियंतृत डेपाजीशन होने लगता है, अनियंतृत जमाम होने लगता है और वो बहुत कुछ करते हैं उसके लिए आयोरवेदिक दवाई खाते हैं, होमियोपेथिक दवाई खाते हैं, एलोपेथिक दवाई खाते हैं, एक्सरसाइच करते हैं, डाइटिंग करते हैं लेकिन पूरी तरहे उस मोटापे को कवर नहीं कर पाते, कंट्रोल नहीं कर पाते, खत्म नहीं कर पाते हैं। अब ये जो समस्या है खास तोर से हमारे जीवन जीने की पद्धती के कारण बढ़ जाती है। हम ऐसी बहुत सारी चीजों का उप्योग करना शुरू कर देते हैं, जिनके कारण हमारी बॉडी में फैट का अनियंत्रित डिपॉजीशन होने लगता है, हमारा जो एडिपोस टिशू होता है, हमारे अंदर जो एडिपोस टिशू पाए जाते हैं, उनमें अनियंत्रित पर देते हैं, अब माली जे किसी को PCOD के कारण मोटापा हो रहा है, यानि कि यदि कोई महिला है और उसको polycystic ovary की शिकायत है, और उसके कारण उसमें मोटापा हो रहा है, तो उसके symptom से match करके अलग दवाई दी जाती है, यदि किसी को किसी दूसरी समस्या से कोई गोली खालेने से मोटापा बढ़ रहा है, तब उसके symptom से match करके कोई दूसरी दवा दी जाती है, तो इस से उनका जो मोटापा है वो खत्म होने लगता है, लेकिन एक general condition जो मोटापी की होती है, जो किसी कारण से नहीं, लेकिन उनका शरीर जो है वो अंदर से मोटा होने लगता है बहुत जादा fat का deposition होने लगता है, उसके लिए होमियोपैथी में एक बहुत अच्छी दवा आती है, जिसके की बहुत ही अच्छे result अभी तक देखे गए हैं, और इस medicine को कहा जाता है दोस्तों, phytolakka, berry, ये इसका पूरा नाम है, दोस्तो phytolakka, berry इसका पूरा नाम है, यहां पर मैं एक चीज़ क्लियर कर देना चाहूंगा कि phytolakka, decandra करके एक दूसरी medicine आती है, जो कि tonsillitis जैसी बीमारियों में काम आती है, तो आपको phytolakka, decandra नहीं लेना है, आपको phytolakka, berry लेके आना है, phytolakka, berry, homeopathic medicinal system की एक ऐसी medicine है, जो कि हमारे वजन को कम करने में हम हमारी मदद करती है, तो आज मैं आपको phytolakka, berry के ही बारे में बताने वाला हूँ, कि ये किस तरह से और किन-किन चीज़ों में हमारी help करती है, इसके क्या-क्या doses रहते हैं, और हमें इसको किस तरह से लेना चाहिए, और क्या हमें इसके साथ में करना चाहिए, जिससे कि हम phytolakka, berry जो tablets आती हैं, उनका use ना करें, जब आपके पास mother tincture ही available है, ये mother tincture है phytolakka, berry का, तो जब mother tincture ही easily available हो जाता है, तो उसको use करें, क्योंकि tablets मुझे नहीं लगता कि वो जो 1X, 3X potency में बनाई जाती हैं, वो उतनी ज़्यादा effective आपको होंगी, यदि हम इसको पाने में ये आपकी साहता करता है, बहुत सारे लोगों को fungal infection हो जाते हैं, उसमें भी phytolakka, berry का mother tincture बहुत ज़्यादा उनकी help करता है, इसके अलावा, पिफलिस और rheumatid arthritis जैसी बीमारियों में भी phytolakka, berry का बहुत ही अच्छा result देखा जाता है, तो मैं इस वीडियो क ज़्यादा लंबा नहीं की चुँगा, सीधा मैं इसके dose पे आता हूँ, यदि हम इसके dose की बात करें, तो इसको लगभग 20-20 बूंद दिन में तीन बार आधे कप या एक कप पानी में मिला के पीना शुरू कर देना चाहिए, ये बहुत अच्छी medicine है, जो कि आपके वजन क कंट्रोल करने में आपकी मदद करेंगी, लेकिन continue तीन से चार महीने कम से कम इसका उपयोग करना जरूरी है, अब यहाँ पे साथ में सबसे ज़्यादा जो जरूरी बात है, वो ये है कि अकेले phytolak का बैरी आपके वजन को कम तो करेगी, लेकिन जो speed आपको चाहिए, वो speed आपको नहीं मिलेगी, तब उस condition में आपको speed को बढ़ाने के लिए, यानि कि अपने मोटा पे को कम करने की, जो speed है उसको बढ़ाने के लिए, आपको शाम को 7 वजे के बाद खाना पीना बंद करना होगा, dieting, आपको diet chart follow करना होगा, हम लोग खाना खाते तो हैं, लेकिन खा walking करना, running करना बहुत ज़्यादा जरूरी है, तो जब आप इन सारी चीजों को अपनी lifestyle में शामिल कर लेंगे, तब phytolakka berry के साथ में उसका इस्तेमाल करने से, आपका जो वजन है, वो बहुत जल्दी कम होने लगेगा, और मैंने इसके जो results देखे हैं, कि dieting और exercise के साथ सा लोग phytolakka berry का mother tinger इस्तेमाल करते हैं, 20-20 spoon दिन में तीन बार आधे कप या एक कप पानी में मिला कर, उनका जो वजन है, वो एक महिने में 3-4 kilo तक आसानी से कम हो जाता है दोस्तो, phytolakka berry के mother tinger की 20 spoon सुबह, 20 spoon दोपहर में और 20 spoon शाम को आधे कप या एक कप पानी में मिला कर पीना चाहिए पानी आप अपनी सुविधा अनुसार भी ले सकते हैं, लेकिन आधे कप से कम नहीं होना चाहिए आप ठंडा पानी, गर्म पानी, गुनगुना पानी जैसा चाहिए, वैसा भी आप अपनी सुविधा अनुसार ले सकते हैं लेकिन पीना इसे दिन में तीन बार है, ये जो दवा है, पाई टुलक का बैरी, ये आपको किसी भी होमियोपेथिक मेडिकल स्टोर पे या फिर ऑनलाइन थारमेसी पर मिल जाएगी, आप पहसे इसे बड़ी आसानी से खरीब सकते हैं तो दोस्तों आज के लिए फिलाल इतना ही, आगे के वीडियोज में हम बात करेंगे कुछ नई बीमारियों के बारे में और उनकी होमियोपेथिक दवाओं के बारे में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत